तो इस वीडियो में नागिन धुन को कुछ स्टेप्स के अंदर हम सीखने वाले, क्योंकि इस तरीके से सीखेंगे कि कंप्लीट नागिन धुन हम यहाँ पर व्हाइट कीज के ऊपर ही प्ले करेंगे। इसलिए आप बच्चे हो बड़े हो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, इसलिए आप अपने मोबाइल piano के ऊपर इस धुन को बजाना सीख जाएंगे मिनटों में। तो चलिए देखेंगे इसको कैसे प्ले करना है। सबसे पहले मेन बात यहाँ पर जो हमने टोन रखी है वो रखी है डांस ट्रांस वाली। अगर आपके पास में वॉक बैंड ऐप है या फिर परफेक्ट piano ऐप है, दोनों एप्लीकेशन में ये टोन आपको मिल जाएगी। अभी यहाँ पर हमारा टोन की स्टार्टिंग जो हो रही है यहाँ पर B4 से, कैसे देखेंगे कैसे बजाना है इसको, एकदम सिंपल और आसान है। कैसे इसके बाद वाला जो पार्ट है और इसमें एक मैंने और टोन ऐड कर दी है, वो तो काफ़ी बढ़िया बजती है इस टोन के साथ में, ठीक है। देखिए हमने यहाँ पर पहले B4 से स्टार्टिंग की, तो B4 को हमने प्रेस किया, बाद में A4, C5, A4, B4, G4, A4, G4। चाहे तो आप इसके नोट्स लिख सकते हैं। अभी हमने पहली लाइन में क्या किया कि G4 को रिपीट किया, अभी दूसरी वाली लाइन में हमें G4 नहीं दबाना है। कैसे, ये हमारी सेकेंड लाइन, फर्स्ट सेकेंड, ठीक है। अब इसके बाद वाला पार्ट देखेंगे इसको भी कैसे प्ले करना है, ठीक है। अभी जो हमारा स्टार्टिंग हो रही है A4 से हो रही है ना, आप देख सकते हैं A4, फिर बाद में C5, फिर E5, मतलब कि ये हमारा एक कॉर्ड ही तैयार हो गया। नेक्स्ट लाइन, अब यहाँ पर फिर से रिपीट, आप क्या कीजिए, सबसे पहले इन नोट्स को ध्यान में रखिए कि G4 मतलब G4 से लेके G5 तक की ये हमारा एक स्केल है। इन नोट्स के अलावा हमें कहीं और नहीं भटकना है। इससे क्या होगा कि आप कंफ्यूज नहीं होंगे बजाने में। अगर हम यहाँ पर ऐसा बजाते हैं तो आप क्या हो गए ना कि अब हम यहाँ पर ऐसे तो बजा लेंगे, यहाँ पर आप चूक सकते हैं कैसे, मतलब जो प्ले करना है हमें शायद आप भटक सकते हैं क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट होता है। क्योंकि हम क्या करेंगे यहाँ पर वाइट कीज के ऊपर हम प्ले कर रहे हैं तो ये आसान भी है, लेकिन ये थोड़ा कंफ्यूजिंग भी होता है क्योंकि क्या होता है ना, एक तरीके बटन दिखते हैं। आपको क्या करना है, उसके नोट्स को याद रख सकते हैं तो नोट्स को याद करना है, या फिर उसके बटनों को, मतलब कि G4 से स्टार्टिंग करेंगे तो G5 तक। हमने स्टार्टिंग यहाँ से की B4 से, जो हमारी फर्स्ट टोन है, नेक्स्ट टोन है मतलब जो दूसरा पार्ट है वो A4 से। आप सिंपल यहाँ पर फॉर्मूला यूज कर सकते हैं कि कॉर्ड लगा सकते हैं, मतलब हमारी जो टोन खत्म होगी, टोन यहाँ पर खत्म हो रही है, फिर आपको यहाँ पर कॉर्ड लगा देना है। कॉर्ड कैसे है, ए वाला बटन प्रेस करने के बाद में एक बटन छोड़ देना है व्हाइट वाला, फिर दूसरा बटन पकड़ना है। अब ये पकड़ने के बाद में एक व्हाइट वाला छोड़ देना है, तीसरा बटन पकड़ना है। ये हमारा कॉर्ड। अभी यहाँ पर जो दूसरी वाला हमारा पार्ट बचता है वो सिंपली इन्हीं बटनों के ऊपर बजता है। फिर से रिपीट आपको फर्स्ट पार्ट कर देना है। अभी इसमें जो यहाँ पर मैंने टोन ऐड किया ना वो काफ़ी बढ़िया प्ले होती है, तो वो कैसे सीखेंगे हम, ठीक है, इस टोन को भी देखेंगे कैसे, मन डोले मेरा तन डोले। वन फिंगर से देखेंगे इसको, काफ़ी बढ़िया और सुपर हिट टोन है ये भी।
फर्स्ट पार्ट हमारा। अभी इसके बाद में आपको जो हमने पहले बजाया, पहले सीखा, उसको रिपीट कर देना है। चाहे तो आप कॉर्ड भी लगा सकते हैं ये टोन होने के बाद में कैसे। तो I hope कि गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर देना। जिस तरीके से मैंने आपको सिखाया है वो अगर मेरा सिखाने का तरीका आपको अच्छा लगता है तो मुझे एक अच्छा कमेंट कर देना मेरे लिए। चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको ऐसे कंटेंट इस चैनल पर मिलता है। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।